नमस्कार बच्चों, आपका स्वागत है मेरा YouTube channel maths with Amar Jha. इस वीडियो में हम क्लास नाइन्थ का मिशन गणित का दिनांक 2 दिसंबर 2024 का वर्कशीट लेकर के उपस्थित हूँ। आज का हमारा टॉपिक है गोलार्ध का पृष्ठीय क्षेत्रफल, जिसको गोलार्ध को कहते हैं हम hemisphere, surface area of hemisphere. We have already discussed that when a sphere is cut through the middle part with a plane that passes through the middle, the sphere is divided into two halves and each half is known as hemisphere. अर्थात हम पहले ही चर्चा कर चुके हैं, जब एक गोले को बीच से गुजरने वाले समतल से बीच से काटा जाता है तो दो गोला तो गोला दो हिस्सों में बंट जाता है। प्रत्येक हिस्से को हम गोलार्ध या अर्धगोला का रूप में जानते हैं। गोलार्ध यानी अर्धगोला जैसे कटोरे या आधा टेनिस बॉल, दूसरी सतह केवल वक्र है और गोले की सतह का आधा है। अर्थात कह रहा है hemisphere hollow like a ball of half tennis ball, the surface is only covered and it's half of the surface area of surface of sphere. तो कर्व surface area क्या होगा? Total surface area of sphere जब खाली है, होलो है, तो कर्व surface area जो होगा, ये वाला हिस्सा तो खाली ही होगा, ऊपर वाला हिस्सा, तो इसका कर्व surface area या टोटल surface area भी होगा। तो जो half of surface area of sphere होता है, तो क्या होता है surface area of hollow hemisphere जो होगा टू पाई आर स्क्वायर, यानी अर्ध गोल गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल होगा टू पाई आर स्क्वायर. ये खोखले के लिए होगा। और जब ठोस होगा तो जैसे यह कांच का भरा हुआ है यह हिस्सा है, तो आधे कांच के टुकड़े की सतह ठोस गोलार्ध में एक पृष्ठीय फलक और एक समतल गोलार्ध फलक गोलाकार फलक होता है, यानी ये वाला हिस्सा होता है, दो फलक होंगे और एक ऊपर वाला होगा, तो उसका जो पृष्ठीय फलक गोले की सतह का आधा है। तो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर में कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल, यहाँ पे वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल अलग चीज है, कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर में वन बाई टू गोले का सॉरी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल जो होता है होलो वाला, इसका खाली वाले का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो एक बटे ये एक बटे दो गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो ये टू पाई आर स्क्वायर होता है। और कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल जो होगा two pi r square plus pi s pi r square, क्योंकि ये भी एक वृत्त होगा तो थ्री पाई आर स्क्वायर हो गया। अर्थात आ, कह रहे इसमें हमने सीखा जो गोला है ये गोला है तो जब खाली होगा तो ये वाला हिस्सा होगा नहीं, तो सिर्फ कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल ऊपर वाला ही होगा। तो उसके लिए ये वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल या वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल या सी एस ए जो कहलाता है, ये total surface area of hollow sphere भी कहलाएगा, होलो हेमिस्फेयर, तो टू पाई आर स्क्वायर. और यही जब ठोस होगा या कहीं पे इसको ढकना होगा तो नीचे वाला जो होगा वो भी इसमें इंक्लूड होगा, तो वहाँ पे ये एक वृत्त के आकार का होगा, जो नीचे वाली आकृति होती है वो वृत्त के आकार का होगा, तो इसका होगा, इसके दो तल हो जाएंगे, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल यानी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ये जो होगा टू पाई आर स्क्वायर, और संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल यानी टी एस ए जो होगा टोटल surface area होगा थ्री पाई आर स्क्वायर, क्योंकि ये एक सर्कल बढ़ जाएगा। आइए सवाल को देखिए, कह रहा है सात सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक अर्ध गोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे आर दिया हुआ है, आर बराबर में सेवन दिया है, तो curve surface area C S A कह रहा है निकालने के लिए, तो सी एस ए बराबर क्या होगा टू पाई आर स्क्वायर, तो आर के बदले हमने सात रखना है, तो two into twenty two upon में seven into seven into seven, एक सेवन से सेवन चला गया, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन सौ आठ सेंटीमीटर स्क्वायर हो गया। दूसरा कह रहा है एक ठोस अर्धगोले की त्रिज्या ज्ञात कीजिए जिसका कुल सतह क्षेत्रफल ये दिया हुआ है, और पाई के बदले कह रहा है थ्री पॉइंट वन फोर यूज करना है। अर्थात आपसे जो सवाल दिया हुआ है कह रहा है find the radius of a solid hemisphere whose total surface area is इतना। तो देखिए टोटल surface area इसमें क्या होगा, T S A of hemisphere ये जो होता है थ्री पाई आर स्क्वायर. तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन ये जो दिया हुआ है तीन पाई आर स्क्वायर बराबर में कह रहा है नाइन फोर टू। अब यहाँ पे जो वैल्यू है तीन इंटू पाई के बदले कह रहा है आपको three point one seven, three point one four use करने के लिए, तो three point one four into R square बराबर में नाइन फोर टू। अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा nine point four two into R square बराबर नाइन फोर टू। तो आर स्क्वायर बराबर हो जाएगा नाइन फोर टू अपॉन में नाइन पॉइंट फोर टू। ये डेसिमल हटाएंगे तो ये ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा हंड्रेड से, ये कट जाएगा, तो ये आर बराबर में हो जाएगा अंडर रूट हंड्रेड यानी टेन। तो इस तरह से रेडियस हो गया, रेडियस हो गया टेन सेंटीमीटर इसका आंसर। अब आपको सवाल दिया हुआ find the surface area of solid hemisphere of radius 4.2 centimetre. तो सरफेस यहाँ पे सॉलिड सॉलिड हेमिस्फेयर दिया हुआ है तो क्या हो जाएगा, टी एस ए होगा, T S A of solid hemisphere यानी ठोस अर्धगोले का। तो यहाँ पे थ्री पाई आर स्क्वायर होगा, तो three into twenty two by seven और आर के बदले four point two into four point two होगा, तो सेवन से इसको डिवाइड करेंगे तो जीरो पॉइंट सिक्स आएगा। अब मल्टीप्लाई करेंगे तो इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा one hundred sixty six point three two, तो यानी टी एस ए हो जाएगा T S A one six six point three two और सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर स्क्वायर। आइए क्वेश्चन ऑफ द डे दिया हुआ है उसकी तरफ चले। यहाँ पे कह रहा है चार दशमलव दो सेंटीमीटर त्रिज्या वाले अर्धगोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल और कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो आज का जो ये वाला सवाल था उसमें भी यही दिया हुआ है, टोटल surface area निकालना है, तो यही सवाल है इसमें। तो इसका आ, हमें अर्धगोले का देखिए पहले सी एस ए निकाले, C S A of hemisphere, तो ये होता है टू पाई आर स्क्वायर, तो two into twenty two by seven और आर दिया हुआ है zero four point two into four point two, सात से गया जीरो पॉइंट सिक्स। अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो यह हो जाएगा one hundred ten point eight eight और यूनिट है सेंटीमीटर तो सेंटीमीटर स्क्वायर। अब टी एस ए इसका निकालेंगे, T S A of hemisphere, तो ये होता है थ्री पाई आर स्क्वायर यानी three into twenty two by seven into zero point six sorry four point two into four point two, तो ये हो जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स। अब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये जो पिछला आंसर है वही इसका आंसर आ जाएगा one hundred sixty six point three two यानी one hundred sixty six point three two centimetre square. उम्मीद है समझ में आएगा। अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें। धन्यवाद।